हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में ये देखेंगे कि यूपीएस कैसे काम करता है और यूपीएस को कैसे ऑन करेंगे और जो इंडिकेटर दिया होता है वो कैसे पहचानेंगे कि कौन सा लाइट किस काम में आता है और ये सारे जो लिखा हुआ है इसके बारे में जानेंगे। तो चलिए जानते हैं। तो सबसे पहले आप ऊपर देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको सबसे ऊपर इनपुट लिखा है। अगर आप इस यूपीएस में इनपुट देंगे तो यहाँ पे ग्रीन लाइट जल जाएगा और सेकंड नंबर यूपीएस ऑन करेंगे तो यहाँ पे सेकंड नंबर पर ग्रीन लाइट जलेगा और ये बाईपास का दिया हुआ है और ये बैटरी ऑन होगा तो यहाँ पे रेड लाइट जल जाएगा। अगर कोई फॉल्ट होगा तो नीचे वाला लाइट जल जाएगा। बाईपास का मतलब होता है कि जैसे आप बैटरी ऑफ कर दिए, अगर लाइट है तो जो करंट है वो बाईपास हो जाएगा। इसका स्विच भी हम आगे देखेंगे। तो चलिए आ जाते हैं इसके मेन फेस पे। तो ये हमारा यूपीएस हो गया और ये देख सकते हैं कि ये एडजस्ट फैन है जो अंदर की बाहर गर्म हवा को बाहर निकालेगा। और यहाँ से मेन स्विच है और यहाँ से जो पहली स्विच होती है इससे ऑन होता है, जो ये होती है इससे हम लोग आउटपुट भेजते हैं। अगर आउटपुट ऑफ भी कर दें और मेन चालू रहेगा तो आपका बैटरी चार्ज हो जाएगा। और यही है बाईपास। अगर बैटरी ऑफ कर देंगे तो बाईपास से भी करंट जा सकता है और ऑन करेंगे तो ऑन से भी जा सकता है। और ये जो यूपीएस में बैटरी जुड़ा होता है वो सीरीज क्रम में जुड़ा होता है। देख सकते हैं कि ये सीरीज क्रम में जुड़ा हुआ है और आप ऐसे ही किसी भी यूपीएस में बैटरी को कनेक्शन कर सकते हैं।